पिछले पंद्रह दिनों के भीतर धवलापुर ग्राम के किसानों के पालतू जानवरों को बाघ ने निशाना बनाते हुए पांच जानवरों की शिकार कर आदिवासी क्षेत्र में दहशत फैला रखी है।
किसानों की आंखों के सामने पशु भक्षी बाघ ने एक एक करके पांच जानवरों को शिकार बनाया है। धवलापुर और सावंगी ग्राम में बाघ ने दहशत मचाई हुई है। जानवरों की शिकार करने की घटना लगातार हो रही है, जिस वजह से ग्रामीण आदिवासी दहशत के माहौल में जीवन बसर कर रहे हैं। तीन बैल और दो गाय को शिकार बनाने के बाद बाघ और भी जानवरों की शिकार की फिराक में होने से यहां के लोगों को अपने जानवरों को चराई कराने के लिए बाहर ले जाने में भारी दिक्कतें आ रही हैं। इसलिए वन विभाग के अधिकारियों से पशु भक्षी बाघ को यहां खदेड़ना जरूरी है। ग्रामीणों की रक्षा के लिए तुरंत कदम उठाने की मांग की जा रही है। भूतपूर्व उप सरपंच विट्ठल पाटिल ने INBCN News से यहां के लोगों की रक्षा के लिए वन विभाग से मांग करते हुए कहा है कि जल्द ही इस बाघ को इस क्षेत्र से खदेड़कर दूसरे क्षेत्र में वन विभाग ले जाए, जिससे यहां के लोगों की रक्षा की जा सके और जानवरों की भी रक्षा करना संभव हो सकता है। वहीं कोलितमारा ग्राम में भी बाघ की दहशत की खबरें लगातार आने से यहां के लोगों में भारी डर पनपता जा रहा है। आने वाले दिनों में बाघ इसी तरह शिकार करता रहा तो पशु भक्षी बाघ कभी भी आदमखोर बन सकता है, लोगों का शिकार भी कर सकता है। अगर वन विभाग प्रशासन जल्द कार्रवाई करे तो यहाँ के जानवरों की रक्षा की जा सकती है, इसलिए बाघ को रिहायशी इलाकों से भगाना जरूरी हो गया है।